अगले 24 गंटे में मांसून केंट्री मौसम विभाग ने दी बड़े खुश खबरी इस दिन से दक्षित 36 गर में बारिष की एक्टिविटी 36 गर में दो दिन बाद मौसम में बदलाव शुरू हो जाएगा हाला कि इस दोरान तापान में ज्यादा गिरावट नहीं होगी जिबकि लू से जरूर रहत मिला शुरू हो जाएगा इसके साथ ही तापान भी औस्तन 40 डिग्री से 42 डिग्री तक रिकॉर्ड क्या जाएगा वही दक्षित 36 गर में प्रिमान सुन के तहत बारिष की एक्टिविटी भी सुरू हो जाएगी से लोगों को लू से रहत मिलेगी लेकिन उमस और गर्मी परिसान करेगी 36 गर में नौ तपा का पांच पा दिन भी खुब तपा प्रदेश में दो दिनों से मौसमी भाग ने यलो अलर्ट जारी किया है प्रदेश के कई हिस्सों में लो चल रही है लू का ज्यादा साथ दोर्ग बिलासपूर और राइपूर संभाग में है हाला कि मैमा के आकरे दि 47 डिग्री सिल्सस रिकॉर्ड क्या गया वही राइपूर में पिछले चार सालों का रिकॉर्ड टूटा है चार साल बाद राजधाने राइपूर का पारा 45 डिग्री के पार पहुंचा है धर नंदनी थाना छेत में लू की चपेट में आने से एक महिला के मौत हो गई बतान की ज्यादा खपत होने से ट्रंसफार्मर में लोड बढ़ गया है लोड बढ़ने से कई जगों में ट्रंसफार्मर रूड रही है ट्रंसफार्मर खराब होने से कई लाकों में लोगों को बिजली नहीं मिलने के कारण रत जगा करना पड़ा नौत पाके पांच में दिन पे वे चलेगी इसको लेकर मौसम विभागने अलर्ट जारे किया है 31 जुन तक गर्महवाओं का दौर जारे रहेगा इसके बाद एक जुन से फिर से नमेयुकत हवा चलेगी से 36 गर में लू से रहात मिलेगी इसके साथ ही ताफान में भी गिरावाट आएगी 36 गर में ऑस्तन ता कि जेगा मिलते है ने इस्टे वीडियो में